दोस्तों अगर आप एक इंस्टाग्राम यूज़र्स हो और आपका इंस्टाग्राम चलते चलते बंद हो गया था और आपको वहां पर 24 घंटे दे दी गई थे कि भाई 24 घंटे के बाद में आप अपने अकाउंट को लॉगिन करके देखेंगे। अब 24 घंटे भी पूरे हो गए, उसके बाद में जब हमने अपने अकाउंट को लॉगिन करके देखा तो उसके बाद भी हमें OTP code receive नहीं हो रहा है। जो confirmation code है 24 घंटे वेट करने के बाद भी हमें रिसीव नहीं हो रहा है। आज की इस video के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि आपका जो कोड है वो क्यों रिसीव नहीं हुआ है 24 घंटे वेट करने के बाद भी, और कैसे हम उसको रिसीव कर सकते हैं, कैसे उसको ले सकते हैं, सही तरीका क्या है, हमसे यहाँ पर क्या मिस्टेक हो रही है, क्या गलतियाँ हम कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें अगर आप जानना चाहते हो तो video को स्किप करके ना देखें, video को एंड तक देखें। कुछ लोग क्या है कि video को स्किप कर करके देखते हैं और फिर उसके बाद में वो गड़बड़ कर देते हैं, उनका अकाउंट जो है चालू नहीं हो पाता है। जब तक आप पूरी बात को सही से नहीं समझेंगे तब तक आपका अकाउंट चालू नहीं होगा, तब तक जो है आपको OTP code receive नहीं होगा। तो इस video को आप जो है बिना स्किप किए एंड तक देख लें, जो तरीका बताया जाएगा उसको फॉलो करें, 100% आपकी आईडी रिकवर हो जाएगी। और इसी तरह से काफ़ी लोगों की रिकवर हो रही है, जिन लोगों को सही तरीका मालूम है उनकी आईडी रिकवर हो जाती है, और जिन लोगों को नहीं पता है, जो video को सही से देख करके उसको फॉलो नहीं करते हैं, तो उनकी आईडी रिकवर नहीं होती है, 24 घंटे के बाद भी उनको कोड रिसीव नहीं होता है। तो video को एंड तक देखें, स्किप ना करें। video स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए, मेरा नाम है शाहिद और आप देख रहे हैं Shahid SS YouTube channel. Channel पर नए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर लो ताकि आने वाली मेरी video की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। 24 घंटे पूरे होने के बाद में जब आप प्रोसेस को फॉलो करते हो अपनी आईडी को रिकवर करने के लिए, लॉगिन करने के लिए, तो जैसे आप लॉगिन करने के लिए जाते हो तो आप वहां पर मिस्टेक करते हो कि प्रोसेस को सही से फॉलो नहीं करते हो, जिस वजह से आपको OTP code receive नहीं होता है। अब प्रोसेस को कैसे फॉलो करना है मैं आपको बताता हूं। जब आप अपने अकाउंट को लॉगिन करते हैं यूज़र नेम और पासवर्ड डाल करके, तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाता है। अब जब आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाता है तो आपसे कहा जाता है यहाँ मोबाइल नंबर अपडेट, ये एक ऑप्शन है बराबर में आप देख सकते हो मोबाइल नंबर अपडेट का, तो आप इस पर क्लिक करेंगे। ये जो मैं आपको स्टेप बता रहा हूँ ये सही स्टेप बता रहा हूँ, इसी को फॉलो करना है। तो यहाँ आपको दिखाई दे रहा है मोबाइल नंबर अपडेट, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपके सामने दूसरा पेज आ जाएगा कुछ इस तरह का। जब ऐसा पेज आपके सामने आ जाए तो सबसे फर्स्ट में यहाँ पर आपको कंट्री का कोड सेलेक्ट करना है, यानी कि अगर आप इंडिया से हैं तो इंडिया सेलेक्ट करें, इंडिया से अलग कहीं और के हैं तो आप वो चीज़ यहाँ पर सेलेक्ट करें और उसके बाद में बराबर वाले बॉक्स में आपको अपना नंबर डालना है। अब नंबर डालने में भी यहाँ पर दिक्कत कर रहे हैं कुछ लोग, जैसे आप अगर इंडिया से हो तो नंबर से डालने से पहले तो प्लस वन लगा रहे हैं, उस दूसरे वाले बॉक्स में जब हम नंबर डालेंगे तो ओनली सिर्फ नंबर डालना है, ना कि उसमें प्लस वन लिखना है। प्लस वन तो आपने डाल दिया कंट्री कोड में, जब आपने सेलेक्ट किया तो वो तो डल गया वहाँ पर। अब उसकी जस्ट बराबर में जो ये दूसरा बॉक्स है इसमें सिर्फ और सिर्फ टेन डिजिट का अपना नंबर डालना है, दस डिजिट का नंबर डालना है, उससे आगे पीछे कुछ भी प्लस वन नाइन वन कुछ नहीं लिखना है, सिर्फ नंबर डालना है और कंट्री का कोड जो आपने सेलेक्ट किया है इंडिया वो डालना है। और उसके बाद में जो है आपको सेंड कंफर्मेशन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सेंड कंफर्मेशन पर क्लिक करोगे तो आपको जो है यहाँ पर ये वाला पेज देखने को मिलेगा। अब आपसे कहा जाएगा जो नंबर आपने डाला है उस पर हमने एक OTP सेंड किया है, वो OTP डालने के बाद में सबमिट कीजिए और आपका जो अकाउंट है 100% यहाँ पर इसी तरह से चालू हो जाएगा। और इसका यही प्रोसेस होता है। कुछ लोग जो है ना तो कंट्री कोड डालते हैं, कुछ लोग जो है नंबर के साथ में जो है प्लस वन लिख रहे हैं, प्लस नाइन वन लिख रहे हैं। तो इस तरह का जो आप यहाँ पर ये गड़बड़ कर रहे हो वो आपको नहीं करनी है। अब यहाँ पर एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि जैसे 24 घंटे पूरे हो जाते हैं और उसके बाद में आपने प्रोसेस भी यहाँ सही से फॉलो किया, उसके बाद भी आपको कोड रिसीव नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब है कि आप अपनी आईडी को बहुत ज़्यादा बार लॉगिन करके देख चुके हो, इस वजह से आपका कोड नहीं आ रहा है। तो अगर आपने 24 घंटे वेट किया, अब आपको करना क्या है, अब आपको 48 घंटे वेट करना है। 24 घंटे वेट करने के बाद भी जिन लोगों का OTP नहीं आता है और उन्होंने प्रोसेस भी सही से फॉलो किया है फिर भी OTP नहीं आ रहा है, अब उनको 48 घंटे का वेट करना है। 48 घंटे के अंदर अंदर उनको अपने अकाउंट को लॉगिन करके नहीं देखना है। जब 48 घंटे पूरे हो जाएंगे और प्लस में चले जाएंगे तब आपको अपने अकाउंट को लॉगिन करना है, उससे पहले लॉगिन नहीं करना है। एक चीज़ का और यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, जिस वक्त जो है आप अपने अकाउंट को लॉगिन करके देखें और तो उस वक्त ही जो है आप अपने अकाउंट को हर जगह से लोगो आउट किए करेंगे। लॉग आउट करने के बाद में फिर आप वेट करेंगे 24 घंटे का या फिर 48 घंटे का। ये चीज़ जो है आप ध्यान करेंगे। जब आप वेटिंग के लिए चलें तो आप अपने अकाउंट को हर जगह से लॉग आउट करके रखेंगे, लॉग इन करके नहीं रखना है अपने अकाउंट को, ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। कुछ लोग यहाँ पर जो है यूं ही छोड़ देते हैं, उनके साथ भी ये प्रॉब्लम आ रही है, उनका भी OTP इसीलिए रिसीव नहीं हो रहा है। लॉग आउट करके रखना है अपने अकाउंट को और 24 घंटे में अगर OTP रिसीव नहीं होता है तो 48 घंटे में आपका OTP रिसीव हो जाएगा। लेकिन जो तरीका मैंने आपको बताया बस उसी को फॉलो करना है। आपको जो है लॉग आउट करके रखना है, बीच में आपको जो है लॉग इन करके नहीं देखना है। जितनी टाइमिंग आपको बताई जा रही है उसको पूरा कंप्लीट करने के बाद में तब आप जो है देखेंगे। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि मोबाइल नंबर किस तरह से डालना है, सिंगल 10 डिजिट का नंबर डालना है, उससे पहले कंट्री कोड को सिलेक्ट करना है उस वाले ही बॉक्स में जा कर के जो उसकी बराबर में दिया जाता है, स्क्रीनशॉट में भी आप देख सकते हो। तो ये तमाम चीज़ें जब आप सही से फॉलो करेंगे तो आपकी आईडी 100% रिकवर हो जाएगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आई होप कि आपको ये video अच्छी लगी होगी, आपको पसंद आई हो तो उसको लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे अगली video में।